Hello friends, welcome to health channel Ayurveda the base of life. हम में से बहुत लोगों की आदत होती है कि खाने में कम नमक हो तो उन्हें खाने में स्वाद ही नहीं आता है। तो कुछ लोगों की आदत होती है कि खाने में ऊपर से नमक बिना डाले उन्हें स्वाद ही नहीं मिलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस तरह खाने में लिया गया अतिरिक्त नमक आपके हेल्थ को कितना नुकसान पहुंचा सकता है? अगर आप इसके नुकसान को जानेंगे तो आप अपनी इस आदत को छोड़ने में ज़रूर मजबूर हो जाएंगे और इस आदत को छोड़ करके आप अपने हेल्थ को अच्छा बनाकर रख सकेंगे। ये आदत आपके हृदय के स्वास्थ्य के लिए ख़राब हो सकती है, आपके हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए ख़राब हो सकती है, साथ ही आपके किडनी के स्वास्थ्य के लिए ख़राब हो सकती है। तो आपकी एक्सेस नमक लेने की आदत को ज़रूर सुधारिए और अपने ऑर्गन्स को फिट और तंदुरुस्त बनाने की कोशिश करिए। ये अधिक मात्रा में लिया गया नमक किस तरह आपको नुकसान पहुंचा सकता है, उसे जानने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगी कि अगर अभी तक आपने इस हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ स्वास्थ्य से जुड़ी खबरों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचता रहे। बहुत अधिक मात्रा में नमक को खाना आपकी हड्डियों को कमज़ोर कर देता है, हार्ट अटैक के खतरे को बढ़ा सकता है। अगर आप रोज़ अधिक मात्रा में नमक खाते हैं, ऊपर से खाने में नमक डालकर खाते हैं, तो धीरे-धीरे आपको इसकी आदत पड़ जाती है और आपको इस तरह खाना लिए बिना स्वाद ही नहीं आता है। ये एक तरह का एडिक्शन हो जाता है, लेकिन ये थोड़ी देर का स्वाद आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत घातक हो सकता है, क्योंकि नमक का अधिक मात्रा में इस्तेमाल करना हार्ट अटैक के खतरे को बढ़ा देता है, क्योंकि नमक अधिक मात्रा में लेने से शरीर में फ्लूइड इकट्ठा होने लगता है और इसके कारण ब्लड वेसल्स में सूजन आ सकती है, जिस कारण आपके हार्ट पर अतिरिक्त प्रेशर पड़ता है और ब्लड प्रॉपर तरीके से फ्लो नहीं हो पाता है। एक्सेस प्रेशर आपके हार्ट को कमज़ोर करता है, आपके ब्लड वेसल्स को कमज़ोर बनाता है और आपके हार्ट को इसको पंप करने के लिए अधिक मेहनत करना पड़ता है, जिसके कारण हार्ट अटैक का रिस्क बढ़ जाता है। इसी तरह नमक का बहुत अधिक मात्रा में इस्तेमाल आपकी हड्डियों की सेहत को भी बहुत नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि ये कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को प्रॉपर तरीके से हड्डियों में नहीं होने देता है और इस प्रकार हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं। ऑस्टियोपोरोसिस की संभावनाएं अधिक मात्रा में लिया गया नमक कई गुना बढ़ा देता है। तो अगर आप अपनी हड्डियों को स्वस्थ बनाकर रखना चाहते हैं तो भी आप नमक कम इस्तेमाल ज़रूर करिए। नमक का अधिक मात्रा में इस्तेमाल किडनी को प्रभावित करता है, किडनी की काम करने की क्षमता कम कर देता है। ब्लड प्रेशर बढ़ने के कारण भी ब्लड वेसल्स प्रभावित होती हैं और किडनी खराब होने की आशंकाएं ज़्यादा बढ़ जाती हैं। ज़्यादा नमक खाने से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, क्योंकि ब्लड वेसल्स संकुचित होती हैं, प्रेशर बढ़ता है। इसके कारण दूसरे ऑर्गन्स पर भी असर पड़ता है, क्योंकि बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर आपके आँखों और शरीर के दूसरे ऑर्गन्स, किडनी आदि पर असर डालता है। आपके आर्टरीज और ब्लड वेसल्स की सेहत पर असर पड़ता है और इन सब के कारण जब ब्लड सर्कुलेशन पर असर पड़ेगा तो दिमाग पर भी प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा और ब्रेन की कार्यक्षमता प्रभावित होगी और इस प्रकार बहुत अधिक मात्रा में लिया गया नमक स्ट्रोक के खतरे को बढ़ा सकता है। ज़्यादा नमक खाने से आपके यूरिन में कैल्शियम की मात्रा बढ़ सकती है और आपके किडनी में स्टोन पैदा हो सकता है। अगर आपको कोई किडनी स्टोन की शिकायत है और आप अधिक मात्रा में नमक खा रहे हैं तो यह आपकी समस्या को और भी बढ़ा देगा। तो अगली बार आप जब फल, सलाद, अमरूद, भुट्टे जैसी चीज़ों को खाएं तो बहुत अधिक मात्रा में इसके ऊपर नमक का इस्तेमाल ना करें या आप इसे बिना नमक के खाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे मेथी, पालक, बथुआ और पत्ता गोभी, इन सब में नेचुरली salt होता है, इसमें इसलिए नमक की कम मात्रा ही डाल करके उन्हें पकाएं। अचार, चटनी और पापड़ जैसी चीज़ों में बहुत अधिक मात्रा में नमक होता है, इसलिए अगर आप पहले से ही ब्लड प्रेशर या दिल की समस्याओं से ग्रसित हैं तो इन चीज़ों को बिल्कुल ना लें और अगर ऐसी कोई समस्या नहीं है तो भी कम मात्रा में ही इनका इस्तेमाल करें। दाल या सब्जी किसी भी चीज़ में ऊपर से नमक मिला करके लेने की आदत को बिल्कुल छोड़ दीजिए। फास्ट फूड, जंक फूड अधिक मात्रा में लेने से भी बचिए, क्योंकि इनमें भी बहुत अधिक मात्रा में नमक का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह बेकरी प्रोडक्ट्स में भी नमक की अधिक मात्रा होती है, इसलिए उनका भी सीमित मात्रा में ही इस्तेमाल करिए। तो अगर आप अपने हार्ट, अपनी बोन्स, अपनी किडनी, अपने ब्रेन को स्वस्थ और सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आप भोजन के साथ में अधिक मात्रा में नमक लेने के इस्तेमाल से ज़रूर परहेज करिए और अपने लाइफ को स्वस्थ और सुरक्षित बनाइए। वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और ऐसे स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।